Hello friends, welcome to my channel. आप सभी का shreya design में बहुत स्वागत है। गाइस, आज हम बनाएंगे 0 1 2 नंबर के कान्हा जी के लिए ब्यूटीफुल सी पोशाक। ये 2 नंबर के बिल्कुल फिटिंग की आएगी और 0 और 1 नंबर के बहुत अच्छे से आएगी। तो इस तरीके से आप एक ड्रेस बना सकते हैं जो कि हम बिल्कुल प्लेन कपड़े से बनाएंगे और इसमें लगाएंगे लेस। तो गाइस, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। तो मैंने इस तरीके से पोशाक बनाने के लिए फैब्रिक कट कर लिया है, जिसको मैं आपको साइज बता देती हूँ जिसका। तो ये देखिए गाइस, मैंने इस तरीके से यहाँ पर फैब्रिक कट कर लिया है। मैंने बिल्कुल प्लेन फैब्रिक लिया है। I hope guys आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। तो इस तरीके से आपको ये फैब्रिक कट कर लेना है, जो कि मैंने कट कर लिया है। मैं आपको इसकी लंबाई और चौड़ाई बता देती हूँ, हमने इसकी लंबाई चौड़ाई कितनी ली है। तो ये देखिए, मैंने 5.5 इंच इसकी चौड़ाई ली है इस तरीके से। तो यहाँ से यहाँ तक हमने 5.5 इंच चौड़ाई ली है। और लंबाई बता देती हूँ गाइस इसकी लंबाई कितनी है। सेम इसी तरीके से आपको लंबाई चौड़ाई ले लेनी है। ये देखिए 29 इंच ली है, आप 28 इंच या 27 इंच ले सकते हैं, 1-2 इंच कम कर सकते हैं। ये ली है हमने चोली के लिए फैब्रिक, 7.5 इंच लंबाई है, 2 इंच इसकी चौड़ाई है। और ये है हमारी पगड़ी का 10 इंच इसकी लंबाई है फैब्रिक की। इस तरीके से 10 इंच आपको लंबाई लेनी है पगड़ी के लिए और 2.5 इंच इसकी चौड़ाई है। सेम इसी तरीके से आपको सारा फैब्रिक कट करना है। ये इनसे हम पगड़ी बनाएंगे। ये हमने एक उरेब की पट्टी 1.5 इंच चौड़ाई की और इसकी लंबाई हमने ली है गाइस 7 इंच। और ये मैंने एक येलो कलर की पट्टी ली है जो कि मैं ड्रेस में यूज़ करूँगी। तो इस तरीके से हमें फैब्रिक को फोल्ड करके रखना है, जैसे कि मैं यहाँ पर रख रही हूँ। और यहाँ से साइडों से पहले स्टिच करना है, जो कि इसकी साइडें हैं, हमें पहले वो स्टिच करनी है।
तो ये देखिए गाइस, इस तरीके से पहले हम इसकी साइडों को स्टिच करेंगे, जैसे कि यहाँ पर हमें साइडें लॉक करनी है पहले। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ से धागा कट करते हैं दोनों साइड से और फैब्रिक को खोलेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम अच्छे से फैब्रिक को एकदम सेट करके खोलेंगे।
तो ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है, इसको खोल भी लिया है और सीधा कर लिया है। अब क्या करेंगे, हम एक सीधी सिलाई लगा देंगे इसमें फिनिशिंग के लिए। चाहे तो आप सिंपल सीधे घूम भी भर सकते हैं बिना सिलाई लगाए, पर इस तरीके से आप एक बार सिलाई लगा दोगे तो हमारा फैब्रिक सेट हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब क्या गाइस, मेरे पास यहाँ पर गोल्डन कलर की लेस थी, वो मैं यहाँ पर लगा रही हूँ। बिल्कुल ऑप्शनल है, आप किसी भी कलर की लगा सकते हैं, पर गोल्डन लगाएंगे तो वो बिल्कुल एकदम सुंदर लगती है और निखर के आती है। तो इस तरीके से आप बिल्कुल कम खर्च में कान्हा जी के लिए पोशाक बना सकते हैं। इस तरीके की लेस गाइस आपको 5 रुपये मीटर मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। ये देखिए, थोड़ा सा 1 इंच का गैप छोड़कर एक बार लेस और लगाते हैं तो इससे बहुत ही अच्छा गेटअप आएगा आपकी पोशाक में। तो इस तरीके से आपको लेस लगा लेनी है, या कोई भी बॉर्डर हो तो वो भी आप लगा सकते हैं अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको सेम ही करना है। कलर भी आप ड्रेस का कुछ भी रख सकते हैं, येलो ग्रीन कुछ भी, प्लेन फैब्रिक से भी आप ये पोशाक बना सकते हैं। ये पोशाक हम नवरात्रि के लिए बना रहे हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर लेस लगा दी। इस तरीके से बॉर्डर हमारा कितना सुंदर लग रहा है।
तो ये देखिए गाइस, इस तरीके से अब हम घूम भरने स्टार्ट करेंगे। तो हमें चौड़े चौड़े घूम भरने हैं, साढ़े तीन इंच तक हम अपने घूम लेके आएंगे। हम इसमें नेफा लगाएंगे क्योंकि तो ये आराम से ज़ीरो नंबर की, एक नंबर की, दो नंबर की आ जाएगा, क्योंकि नेवा नेफे में जब हम डोरी पीछे बांधते हैं तो हम उसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हम घूम भरेंगे। इसमें कितने अच्छे से इक्वली घूम हमारे आ रहे हैं और हमारी कॉटन की पोशाक समर के लिए कान्हा जी के लिए बहुत ही बढ़िया रहेगी। तो इस तरीके से आप बहुत ही खूबसूरत सी पोशाक कान्हा जी के लिए बना सकते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पर घूम भर लिए, कितनी सुंदर लग रही है फ्लेयर इसकी। एक बार सिलाई और लगा देते हैं इसको पक्का करने के लिए। ये देखिए इस तरीके से कितनी सुंदर लग रही है, कितनी खूबसूरत लग रही है। अब इसकी कर देते हैं यहाँ पर कटिंग नेफा बनाने से पहले। तो ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पर कटिंग कर दी। अब क्या करेंगे, ये देखिए साढ़े तीन इंच है हमारा। अब क्या करेंगे, इसमें हम फिनिशिंग कर देंगे। एक बार सिलाई और लगा देते हैं ताकि ये अच्छे से पक्का हो जाए, क्योंकि अभी हमने कटिंग की थी, कोई भी हमारा घूम ना निकले। अब क्या करेंगे, उल्टी साइड से उरेब की पट्टी ली है इस तरीके की और इसको इस तरीके से फोल्ड किया है। अब यहाँ से आधा इंच छोड़कर मोड़कर इस तरीके से लगाएंगे। ये देखिए अब इस तरीके से अपना नेफा स्टिच करेंगे। ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से एकदम आराम से हमारा नेफा बिल्कुल सेट होकर लगेगा। ये देखिए यहाँ तक इसको स्टिच कर देते हैं। तो ये देखिए गाइस, जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम यहाँ पर कट कर देंगे इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से हमने नेफे की पट्टी लगा ली। अब बीच में हम डोरी डालेंगे, जो हमने आधा इंच फैब्रिक छोड़ा था स्टार्टिंग में, उसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इस तरीके से फोल्ड करने के बाद में उसको फोल्ड करके लगाएंगे। जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है या धागे हैं उनको पहले आप कट कर दें, फिनिशिंग अच्छे से आएगी। अब ये देखिए इस तरीके से मोड़ कर सिंपल, हमें कुछ नहीं करना, पक्का करके सिलाई लगानी है। तो ये देखिए हम इस तरीके से पक्का करके एकदम गोलाई में सिलाई लगाएंगे, जैसे कि हमने नेफे की पट्टी लगाई है। बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आएगी अगर आप उरेब की पट्टी का यूज़ करोगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमने अपना नेफा कंप्लीट कर लिया है। कितना सुंदर लग रहा है हमारी ड्रेस का घेर।
तो अब यहाँ पर लिए मैंने चोली की पट्टी, इसको सिंपल इस तरीके से डबल फोल्ड करके एक सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पर एक सिलाई लगानी है, पट्टी में सिलाई लगा ली है। अब क्या करेंगे गाइज, मैंने यहाँ पर येलो कलर की एक पट्टी यूज़ की है पाइपिंग के रूप में, तो उसे हम इस तरीके से पहले इसके ऊपर स्टिच करेंगे जहाँ हमने सिलाई लगाई थी, सेम इसी तरीके से। चाहें तो आप एक साथ रख कर भी सिलाई लगा सकते हैं। तो ये देखिए अब यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देते हैं। कट करने के बाद में सिंपल इस तरीके से हमें पाइपिंग बनानी है, थोड़ी मोटी पाइपिंग बनानी है ताकि अच्छी लगे और सुंदर दिखे। तो ये देखिए रेड कलर के साथ में येलो कलर काफ़ी जचता है, तो मैंने इस तरीके से यहाँ पर येलो कलर की पाइपिंग लगाई है। तो ये देखिए गाइस इस तरीके से हमने यहाँ पर पाइपिंग लगा ली है। सिंपल दोनों को डबल फोल्ड करेंगे अपनी पट्टी को। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद में अब यहाँ पर लगाएंगे सिलाई। सिलाई हमें एक इंच तक लगानी है, तो इस तरीके से हम सिलाई लगा देंगे।
ये देखिए, अब सिलाई लगाने के बाद में धागे कट करेंगे। ये देखिए, अब इसको इस तरीके से खोलकर एक बार सिलाई यहाँ पर लगा देंगे। तो इस तरीके से आप क्या करेंगे गाइस, अपनी ड्रेस, हमारी चोली रेडी हो गई है तो ड्रेस का इस तरीके से घेर उठाएंगे और उसको बीच सेंटर में निशान लगाएंगे, बिल्कुल बीचों बीच, और बीच से मिलाकर इस तरीके से हम चोली को अटैच कर देंगे। ये देखिए, इस तरीके से बहुत ही आसान तरीके से हमारी चोली इसमें अटैच हो जाएगी। तो ये देखिए, हमने यहाँ पर चोली अटैच कर दी है, तो हमारी ड्रेस हो गई है कंप्लीट। कितनी सुंदर हमारी ड्रेस का फ्लेयर आया है और कितनी प्यारी लग रही है। अब हम बनाते हैं तो पगड़ी। पगड़ी बनाने के लिए सिंपल पट्टी को फोल्ड करेंगे, जो हमारी पगड़ी की पट्टी है, और इसको इस तरीके से स्टिच करेंगे। स्टिच करने के बाद में गाइस इसको हम इस तरीके से पेचकस से या फिर सिलाई से या फिर किसी भी चीज़ से आप इसको इस तरीके से पलट लें। सिलाई हमारी अंदर चली जाएगी और पट्टी एकदम फिनिशिंग के साथ आएगी। ये देखिए, इस तरीके से खुलकर हमारी पट्टी इस तरीके से आ जाएगी एकदम बढ़िया से, अच्छे से। क्या करेंगे गाइस, हम इसमें लेस लगाएंगे। अगर आपके पास लेस नहीं है तो आप टिश्यू रिबन से सिंपल पट्टी को लॉक कर लें तो भी आप पगड़ी बना सकते हैं, पर मैं यहाँ पर ड्रेस में जो लेस यूज़ की है उसको यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर लगा दी है लेस। अब हमें कुछ नहीं करना, सिंपल यहाँ से धागे कट कर देंगे। अब इस तरीके से पगड़ी को लेंगे, जहाँ से भी आपका मन करे, और अपने कान्हा जी के सर से आप नाप लें या फिर आप अंदाजे से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर कर देंगे आप सुई धागे से स्टिच भी कर सकते हैं या फिर मशीन से भी। मैं यहाँ पर मशीन से स्टिच कर रही हूँ, आप चाहें तो सेम इसी तरीके से सुई धागे से भी स्टिच कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी। सिलाई लगाने के बाद में यहाँ से धागे कट कर देते हैं। अब देखिए, इस तरीके से कुछ लुक आएगा। अब दोनों पट्टियों को हम पीछे निकालेंगे एकदम फिनिशिंग के साथ में, बिल्कुल सेट करते हुए पगड़ी के उसमें आगे से पहले अच्छे से सेट करते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हमने अच्छे से सेट किया एकदम, और यहाँ पर लगा देते हैं हम सिलाई। इस तरीके की पगड़ी आप वॉश भी करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये पगड़ी काफ़ी सुंदर लगती है और आप इसे वॉश भी कर सकते हो। तो यहाँ से धागे कट कर देते हैं, एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देते हैं। तो इस तरीके से हमारा क्यूट सा मुकुट पगड़ी बन गई है कान्हा जी की। देखिए कितनी प्यारी लग रही है। सिंपल फैब्रिक से हमने ये ड्रेस बनाई है और ड्रेस कितनी अच्छी लग रही है। I hope guys आपको ये ड्रेस अच्छी लगी हो। अगर ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मेरे पास 0 1 नंबर के कान्हा जी नहीं थे तो मैंने पोशाक पहनाकर नहीं दिखाई है, पर गाइस ड्रेस बहुत ही सुंदर लगेगी कान्हा जी पर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी वीडियो के साथ। राधे राधे।